एलो एंड वेलकम तो मैं चैनल तो आज एक बहुत बड़ी अपडेट मिली है यूपी की जो नीट कांसलिंग होने वाली है उसमें एक बहुत मेजर अपडेट देखने को मिला है तो उसी बारे में मैं आप से डिसकस करने के लिए इस वीडियो को बना रहा हूं सबसे बड़ी उत्यप्रदेश के स्टेट में टोटल 700 जो सीट है MBBS में वो इंक्रीज हो गई है तो आप लोगों के लिए बहुत जादा बेनेफिट होने वाला है और सबसे बड़ी चीज जो मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि अब यूपी में प्राइवेट में चार नए मेडिकल कॉलिज इस साल खुल गए हैं चार नए मेडिकल कॉलिज इस साल खुल चुके हैं उसमें आप अप्लाई कर सकते हैं from the very first round you can apply for these colleges और सबसे बड़ी चीज यह है कि जो चार नए मेडिकल कॉलिज इस खुले हैं यह इसमें से तीन मेडिकल कॉलिज इस अप लोग को बताऊंगा कि इसका मतलब क्या है इसके benefits क्या है और क्यूं आप लोगों को ये वाले colleges लेने ही चाहिए क्यों आप लोग को यह वाले colleges apply करने चाहिए अपनी counseling में क्यों इनको high priority पर रखना चाहिए यह मैं detail में बताऊंगा end तक इस वीडियो को आप लोग देखिए ध्यान से ठीक है तो basically मतलब seats जो है वो total increase कर गई है जो चार नए medical colleges हैं उसमें 400 seats आपको मिलने वाली total ठीक है दो 150 seats वाली है और 250 seats वाले colleges है और बाकी के जो तीर medical colleges पुराने थे उसमें 100-100-100 seats increase करके ऐसे total 700 seats increase हुई है इस बार तो आप लोग को थोड़ा benefit तो मिले गई सबसे बहले बात कर लेते हैं हमारे जो पुराने medical colleges थे उसमें इस साल जो कितनी seats का intake रहने वाला है जो नया update आ चुका है उसके साबसे मैं आप लोगों को बता दूँ सबसे बहले बात कर लेते हैं करियर इंस्टिट्ट ओफ मेडिकल साइंस जो की लखनों में देख है और सुभार्ती medical college मीरत 200 seats स्वीडाम मूर्ती 150 मुझफर नगर medical college 200 seats रोहिल खंड में कॉलेज हापपुर 250 seats मेयो इंसिट्ट ओफ मेडिकल साइंस बारा बंकी की सीट्स 250 कर दी गई है ठीक है राच्री बरेली 250 है रिटेज इंसिट्ट जो है वारानसी में 200 seats हिंद मेडिकल कॉलेज सीता पूर्वाला 150 seats पहले भी इत्मी थी कोई बढ़ाव देखने को नहीं मिला कोई 150 seats वरुनार्जून मेडिकल कॉलेज शाजापूर 150 seats जी एस मेडिकल कॉलेज हापूर इसकी 250 seats NCR इंसिट्ट ओव मेडिकल साइंस मीरट MSY 150 seats और युनाइटेड प्रयागराज 150 नोइडा निम्स जो है गौतम बुद्धनगर में 150 seats नरायना कानपूर 150 seats और SK मतुरा 150 seats तो य यह थे हमारे 31 मेडिकल कॉलेज 31 मेडिकल कॉलेज जो माइनोरेटी और नॉन माइनोरेटी को मैंने मिला करके बता दी इसमें जो अपडेटेट फीस सॉरी अपडेटेट सीट का जो स्ट्रक्चर आया है जो यूपी का नीट यूजी कांसलिंग के लिए जो ब्रॉचर रिली में इसमें 50 सीट का इंटेख है ओनली 50 पचास बच्चों का ही इंटेख है अजय संगल इंस्टीट ऑफ मेडिकल साइंसेज एंड डिसर्ट सेंटर एंड आयूश्मान होस्पिटल शामली यह पीपीपी मोड के अंडर में आता है इसमें 150 सीट का इंचे लिए जा रहा है फि सिद्धी बिनायव मेडिकल कॉलेज और होस्पिटल संभल पीपीपी मोड में है यह भी है और इसमें 50 सीट साइंटेक है मात्र तो ऐसे करके टोटल 400 जो है नए मेडिकल कॉलेजेस के लिए 400 सीट अलोच हो गई है और पुराने तीन मेडिकल कॉलेजेस में 100 बढ़ा करके ऐ टोटल यूपी में अगर देखा जाए तो 35 मेडिकल कॉलेजेस इस साल के लिए आप लोगों को अबलाई करने को मिलेगा 35 मेडिकल कॉलेजेस माइनोरिटी नाइनोरिटी मिला करके जिसमें से तीन मेडिकल कॉलेजेस ऐसे रहेंगे जो PPP मोड में आएंगे और टोटल प्राइविट पार्टनर्शिट इसके अंदर पर आपको क्या बेनिफिट मिलेंगे सबसे पहला है इंप्रूवड इंफ्रस्ट्रॉक्ट्टर ठीक है ट्रास्रूम्स आपके लेबोरेट्री वास्पिटल फैसिलिटीज जितनी भी रहेंगी वह सारी की सारी इंप्रूवड देखने को मिलेगी ठीक है सेकेंड पॉइंट आता है इन्हांस्ट ओफ एजुकेशन तो बेसिकली यह जो पीपी मोड वाले जिस मोड वाले कॉल्जिस खुले हैं इसमें आपको क्वालिटी ओफ एजुकेशन भी अच्छा देखने को मिलने वाला है ठीक है तीसरा पॉइंट बात कर लेते हैं टू एडवांस टेक्नोलोजीज जैसे की हमारे जो एक्विप्मेंट्स होते हैं इन्हांसिंग लर्निंग एंड रिसर्च अपॉर्चुनिटीज आप आपको देखने को मिलने वाली है ठीक है फिफ्ट है हमारा फाइनेशल सस्टेनेबिलिटी ठीक तो इसमें आपको सस्ट इन्सिट्यूट के लिए देखने को मिलेंगे सिक्स्ट पॉइंट है हमारा इंडस्ट्री कॉलाबरेशन यहां पर आपको मतलब डेवलोपमेंटल प्रोजेक्ट्स इंप्लॉइमेंट अपॉर्चिनिटीज और बैटर इंटर्शिप देखने को मिलने वाली है सेवन्थ प्राइमेरी फोंकस प्रवाइडिंग और एड्शिट्यों कम रहेगा सिर्फ जणिरेट करने पे नहीं रहेगा जंद्सिट्स में इसका एक्षा क Bowl現在 हमें the theory मैं तो यही recommend करूँगा कि आप इन colleges में apply कीजिए ठीक है अब जो 50 seats वाला है उसमें तो cutoff भी high देखने को मिलने वाला है ठीक है because 50 seats बहुत कम होती है और एक batch में सिर्फ 50 बच्चे मतलब आप लोगों को बहुत जादा benefit रहेगा बिकॉज जितने कम बच्चे रहते हैं एक batch में उतना अच्छा माला जाता है किक है उतना ज्यादा मतलब efficient efficiency देखने को मानी जाती है तो basically आप इन तीन medical colleges को apply कीजिए और जितना हो सके मैं आप लोगों को information latest information provide करता रहूंगा और जैसे ही इन नए medical colleges का fee structure release होता है मैं आपको व में on YouTube and Instagram so that you can get all the information before getting admission and before going into the counseling of Uttar Pradesh okay thank you so much for watching my video good bye